हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Oppo A3 Pro 5G phone में आप लोग Otg connect कैसे कर सकते हो। अगर आपके पास एक Oppo A3 Pro 5G phone है और इस फ़ोन में जो है आपको Otg connect करना है, अगर आपके फ़ोन में Otg connect नहीं हो रहे गाइस, Otg आप लोग लगा रहे हो, Otg में pen drive, SSD card या मेमोरी कार्ड जो भी आप लोग लगा रहे हो वो आपके फाइल मैनेजर पे शो नहीं हो रहे, मतलब आपका जो Otg है गाइस वो आपके फ़ोन के साथ कनेक्ट हो ही नहीं रहा है। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में Otg को कनेक्ट कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊँगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Otg connect करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस एडिशनल सेटिंग्स का। तो इस एडिशनल सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा Otg connection का। तो आपको जो है इस Otg connection को चेक करना है। अगर ये ऑफ है, हालांकि ये जो ऑप्शन है गाइस ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाता है। जब भी आप लोग अपने फ़ोन में Otg को लगाओगे ये ऑप्शन ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। अगर आपके फ़ोन में Otg connect नहीं हो रहा है, इसका मतलब ये ऑप्शन जो ऑटोमेटिकली ऑन नहीं हो रहा है, तो आपको मैनुअली इसको ऑन करना है। आपको पहले Otg को लगाना है, इस ऑप्शन पे आना है और इसको क्लिक करके ऑन कर देना, और ऑन करते ही आपका जो Otg है गाइस वो कनेक्ट हो जाएगा। और ये जो ऑप्शन है गाइस टेन मिनट्स तक ही जो है ऑन रहता है। उसके बाद देख सकते हो ऑटोमेटिकली टर्न ऑन, जब आप लोग यूज़ नहीं कर रहे हो तो दस मिनट बाद ये ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है। तो जब भी आप लोग Otg को लगाते हो गाइस, लगाओगे जब भी Otg अगर कनेक्ट नहीं हो रहा है, इस सेटिंग्स को ज़रूर से चेक कीजिए और इसको ऑन कीजिए, आपका Otg connect हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Oppo A3 Pro 5G phone में आप लोग Otg connect कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।